हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का educational study point YouTube channel पे। तो देखिए दोस्तों, delhi police constable exam 2023 continuously आपके एग्जाम चल रहे हैं। इस वीडियो में 19 नवंबर ऑल शिफ्ट पेपर के बारे में बात करेंगे। तो मैं आपको पहले ही क्लियर कर दूं, आज आपका कोई भी एग्जाम नहीं था। कल फिर सोमवार से आपकी परीक्षाएं शुरू है। इस वीडियो में हम delhi police कांस्टेबल आने वाले शिफ्टों के लिए टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्सपेक्टेड और रिपीटेड जीके जीएस और करंट अफेयर के क्वेश्चनों को कवर करेंगे, जो लगातार delhi police कांस्टेबल exam में पूछे जा रहे हैं। एग्जाम काफ़ी लंबा चल रहा है, काफ़ी क्वेश्चन डेली शिफ्टों में रिपीट हो रहे हैं, प्लस उनसे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में आपके पूछे जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को बिना स्किप के एंड तक जरूर देखिएगा। तो पहले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि छत्तीसगढ़ में दिवाली के अगले दिन कौन सा त्यौहार मनाया जाता है। छत्तीसगढ़ में दिवाली के अगले दिन गोरा गोरी त्यौहार मनाया जाता है। इसी त्यौहार के अवसर पर छत्तीसगढ़ में गेंदी तथा राउत नाचा नृत्य भी किया जाता है। और दिवाली के बाद उत्तर प्रदेश में देव दिवाली मनाई जाती है। तो ये पॉइंट भी आप जरूर ध्यान में रखिएगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना 1936 में किस वायसराय के काल में हुई थी? तो ये किस वायसराय के काल में हुई थी? तो ये हुई थी लॉर्ड वेलिंगटन के कार्यकाल में। ठीक है, अखिल भारतीय किसान सभा का गठन 1936 में स्वामी सहजानंद के द्वारा लखनऊ में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, प्रथम एशियाई खेल में भारत ने कुल कितने स्वर्ण पदक प्राप्त किए थे? तो प्रथम एशियाई खेल में भारत ने टोटल 15 स्वर्ण पदक प्राप्त किए थे। और ये प्रथम एशियाई खेल उन्नीस सौ इक्यावन दिल्ली में हुआ था। ठीक है, जहां पे भारत को 15 स्वर्ण, 16 रजत तथा 29 कांस्य पदक के साथ कुल इक्यावन पदक हासिल हुए, जिससे भारत ने दूसरा स्थान हासिल किया। पहले स्थान पे जापान था। और भारत में दूसरी बार एशियाई खेल कब हुए थे? उन्नीस सौ बयासी में। अगला क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि भारत में ट्रेजरी बिल कितने प्रकार की अवधियों के लिए जारी किए जाते हैं? तो ये तीन प्रकार की अवधियों के लिए जारी किए जाते हैं, इक्यानवे दिन, एक सौ बयासी दिन और तीन सौ चौंसठ दिन के लिए। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि असहयोग आंदोलन को कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्णतः लागू किया गया? असहयोग आंदोलन को कांग्रेस के 1920 नागपुर अधिवेशन में लागू किया गया था। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, जीव मंडल के मुख्य रूप से कुल कितने घटक होते हैं? तो तीन घटक होते हैं, कौन कौन से? स्थलमंडल, वायुमंडल तथा जलमंडल। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, अलाउद्दीन बहमन शाह या हसन गंगू के द्वारा बहमनी साम्राज्य तेरह सौ सैंतालीस की स्थापना के समय दिल्ली सल्तनत पर किसका शासन था? तो बहमनी साम्राज्य की स्थापना के समय दिल्ली सल्तनत पर मोहम्मद बिन तुगलक का शासन था।
नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि आईफा अवार्ड 2023 में बेस्ट एक्टर पुरुष का अवार्ड किसे दिया गया? तो इसमें बेस्ट एक्टर पुरुष का अवार्ड ऋतिक रोशन को विक्रम वेधा के लिए दिया गया। इस अवार्ड समारोह में बेस्ट फिल्म का अवार्ड दृश्यम टू को दिया गया और बेस्ट फीमेल एक्टर का आलिया भट्ट को दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि वॉलीबॉल खेल में कोर्ट की लंबाई कितनी होती है? वॉलीबॉल खेल में कोर्ट की लंबाई 18 मीटर होती है, ठीक है। वॉलीबॉल में कोर्ट की लंबाई 18 मीटर, चौड़ाई 9 मीटर तथा इसमें 6 खिलाड़ी एक पक्ष में होते हैं। इसके अलावा बीच वॉलीबॉल में कोर्ट की लंबाई 16 मीटर तथा चौड़ाई कितनी होती है? 8 मीटर होती है। देखिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज जल्दी से लाइक कर दीजिएगा और आने वाले शिफ्ट के दोस्तों के बीच इस वीडियो को पहुंचाने के लिए वीडियो को शेयर भी जरूर कीजिएगा। तो फटाफट से सभी दोस्त वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कौन सा गैस निकलेगी जब जस्ता की प्रतिक्रिया सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ कराई जाती है? तो उस समय हाइड्रोजन गैस निकलेगी। हाइड्रोजन गैस इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की खोज किस वर्ष में की थी? तो ये अठारह में की थी, ठीक है दोस्तों। और जे जे थॉम्सन को 1906 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया था। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है महारानी एलिजाबेथ के राज्याभिषेक समय में किस प्रसिद्ध भारतीय नृत्यांगना को आमंत्रित किया गया था? तो ये आमंत्रित किया गया था कुमारी कमला को। तो कुमारी कमला इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि वर्ष 2015 में रिकी केज को उनके किस एल्बम के लिए पहली बार ग्रैमी अवार्ड दिया गया था? तो ये दिया गया था बिट्स ऑफ समसारा के लिए, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर रहेगा। इसके अलावा रिकी केज को 2022 और 2023 में भी ग्रैमी अवार्ड से सम्मानित किया गया उनके प्रसिद्ध कृत्य डिवाइन टाइड्स के लिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने, बाघ प्रिंट हस्तशिल्प का संबंध किस राज्य से है? Tiger print handicraft is related to which state? तो ये भारत के मध्य प्रदेश राज्य से क्या है, संबंधित है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है ग्लूकागन नामक हार्मोन शरीर के किस अंग से स्रावित होता है? तो ये हमारे शरीर के अग्नाशय से स्रावित होता है। तो अग्नाशय इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का गठन कब हुआ था? राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का गठन 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को हुआ था, ठीक है। 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है इंडिया एट रिस्क नामक पुस्तक के लेखक कौन है? इंडिया एट रिस्क नामक पुस्तक के लेखक है जसवंत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना 2023 कब तक के लिए लॉन्च किया गया है? तो इस योजना को वित्तीय वर्ष 2023-24 से 2027-28 तक लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन है, टेनिस के विंबलडन 2023 में महिला एकल के विजेता कौन है? तो ये है मार्करेटा वर्डसोवा। इनकी ये पहली ग्रैंड स्लैम ट्रॉफी है और इसमें जो महिला एकल के उप विजेता है वो है ऑन्स जुवेर। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि खेलो इंडिया महिला लीग का नया नाम क्या रखा गया है? तो इसका नया नाम है अस्मिता महिला लीग। अस्मिता की फुल फॉर्म है achieving sports milestone by inspiring women throughout action. वर्तमान में केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्री कौन है? अनुराग सिंह ठाकुर है। खेलो इंडिया कार्यक्रम की शुरुआत भारत में कब हुई थी? 2018 में हुई थी। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि भारत में खाद्य अनाज के बफर स्टॉक का रख रखाव कौन करता है? तो इनका रख रखाव एफसीआई के द्वारा किया जाता है, ठीक है। एफसीआई की स्थापना 1965 में हुई थी। यह उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं वितरण मंत्रालय के खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण विभाग के अंतर्गत शामिल शामिल सार्वजनिक क्षेत्र का एक क्या है, उपकरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है बीबीसी लाइफ टाइम अचीवमेंट 2022 से किसे सम्मानित किया गया? तो ये प्रीतम सिवाच को किया गया था। इसके अलावा BBC sports person women of the year 2022 Mirabai Chanu को, BBC sports person of the year 2022 para Bhavina Patel को मिला था। <clears throat> अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कान में प्रमुख तीन हड्डी कौन कौन सी होती है? तो ये मैलियस, इनकस और स्टेपीज होती है। अगले क्वेश्चन में आगे बढ़े उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि स्टेपीज नाम की हड्डी मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी होती है। मानव शरीर में कुल 206 हड्डी, छह सौ उनचालीस मांसपेशियां, 24 पसली <coughs> और 46 क्रोमोजोम होते हैं। मानव शरीर में सबसे बड़ी हड्डी फीमर होती है जो कि जांघ की हड्डी होती है। हड्डियों के अध्ययन को ऑस्टियोलॉजी कहा जाता है। हड्डी कैल्शियम और फास्फोरस से मिलकर बनती है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि भारत के वायु गुणवत्ता सूचकांक मापन हेतु वायु प्रदूषण के कितने घटक शामिल हैं? तो इसमें वायु प्रदूषण के आठ घटक शामिल होते हैं। अगला क्वेश्चन है कि समुद्री जंतु के किस संघ से संबंधित प्राणी के संपूर्ण शरीर में सूक्ष्म छिद्र होते हैं? तो ये पोरीफेरा में होते हैं। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश के प्रमुख त्योहार लोक रंग प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? तो एमपी का जो प्रमुख त्योहार है लोक रंग, ये प्रतिवर्ष 26 जनवरी को मनाया जाता है। मध्य प्रदेश के अन्य त्योहारों में मालवा महोत्सव, खजुराहो महोत्सव, मांडू महोत्सव, भगोरिया पर्व इत्यादि क्या है, शामिल है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि किस गुप्त शासक ने आदिराज की उपाधि धारण की थी? आदिराज की उपाधि श्री गुप्त ने धारण की थी। गुप्त वंश के संस्थापक श्री गुप्त को आदिराज तथा महाराज की उपाधि दी गई थी। इसके अलावा गुप्त शासक चंद्रगुप्त प्रथम को महाराजाधिराज की उपाधि दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जॉनसन केपलर ने ग्रह की गति के कितने नियम दिए थे? तो ग्रह की गति के इन्होंने तीन नियम दिए थे। तो देखिए दोस्तों, आज के स्टूडियो में हमने top most important question cover किया। आपने वीडियो के अंत तक धन्यवाद। वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर। धन्यवाद। जय हिंद।